Hello guys, welcome back to my channel. So guys, जो आज की हमारी वीडियो होगी वो होगी pronoun के ऊपर। तो pronoun भी हमने डिस्कस किया था, जो मैंने आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाए थे, और उन्हीं पार्ट्स ऑफ स्पीच का हम वन बाय वन जो टॉपिक्स आपको पढ़ाए थे पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर, उन्हीं को हम डिस्कस कर रहे हैं, उसकी एक्सरसाइजेस को, ताकि आपका अच्छे से practice वर्क हो जाए। तो आज हम जो ला रहे हैं, पहले हमने कंजंक्शन को डिस्कस किया था, प्रीपोजिशन को डिस्कस किया था, उनकी एक्सरसाइजेस को। आज हम pronoun के ऊपर एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे। तो so today our topic is pronoun, ठीक है। तो pronoun के ऊपर आज हमारी pronoun तो आप जानते हो, are pronoun are the words that are used at the place of noun. जो नाउन की जगह पे यूज होते हैं उनको हम प्रोनाउंस कहते हैं। आप देखते हैं किस तरह से कौन कौन सा pronoun यूज हुआ है। और first sentence is which is the relative pronoun in the sentence. अब वो relative pronoun की बात कर रहा है। तो अब देखिए, अगर आपने pronoun अच्छे तरीके से पढ़ा है तो you know कि what is relative pronoun, what is reflexive pronoun, what is personal pronoun. ये सब pronoun आपको अच्छे से याद रहने चाहिए। Then you will be able to fill, to correct these, मतलब सेंटेंसेस को आप इनको अच्छे से फिल कर सकते हो। If you don't know what is relative pronoun, what is other types of the pronoun, then how can you uh, mark this correct answer? तो you are you were not able at that time. तो so आपको करेक्ट आंसर को टिक करने के लिए आपको ये जरूरी है कि आप इन प्रोनाउंस को अच्छे से इसकी टाइप्स को जो है वो डिस्कस कर लीजिए, पढ़ लीजिए। First sentence, which is the relative pronoun in the sentence. इस सेंटेंस में वो relative pronoun की बात कर रहा है, आपने बताना है कौन सा relative pronoun है। A postman gave a letter to woman whom opened a door. वो कहता है एक पोस्टमैन है, उसने एक लेटर किसको दिया था? वुमेन को। Whom opened a door, जिसने डोर को खोला था। अब वुमेन, अब देखिए, अब रिलेटिव क्या रिलेशन बताएगा। अब उसने एक लेटर वुमेन को दिया, लेकिन डोर किसने खोला? जिसने, जिसको उसने लेटर दिया था। तो ये हुम जो है इसका आंसर आपका आएगा हुम। तो whom is the right answer of this question, ठीक है। और ये आपका हुम जो है that is your relative pronoun. Your second sentence, अब वो कह रहा है आपको इंटेरोगेटिव pronoun बताना है इसमें कौन है। To whom she was talking about. अब देखिए आप पीछे बोल रहे होंगे कि हुम मैम, अब हमने relative pronoun बताया, यहाँ पे आप क्वेश्चनिंग के लिए इंटेरोगेटिव pronoun बता रहे हैं। अब देखिए to whom she was talking about, वो किससे बात कर रही थी, तो ठीक है, to whom she was talking about. अब देखिए शी भी यहाँ पे एक pronoun है, लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं, we are talking about the interrogative pronoun. तो इंटेरोगेटिव pronoun क्या होगा आपका, हुम।
Whom क्या है? This is your interrogative pronoun. क्यों? क्योंकि वो शुरू में आया कि वो किससे बात कर रही थी, ठीक है। तो किससे मतलब ये इंटेरोगेटिव है कि वो नाम, अगर मैं बोलूं वो, अ, उससे बात कर रही थी तो हुम की जगह उसका नाम आ जाएगा, इसलिए हुम जो है वो इंटेरोगेटिव pronoun है। रिलेशन में वो हुम जो है वो कहीं सेंटर में आ जाएगा, लेकिन जब भी हम इंटेरोगेटिव शो करते हैं तो वो मैक्सिमम टाइम एज ए सब्जेक्टिव प्लेस पे या ऑब्जेक्टिव प्लेस और सब्जेक्टिव प्लेस पे आपका शो होता है। तो इसका आंसर भी आपका हुम ही रहेगा। Third one is your subjective pronoun बताएंगे आप। Which is the subjective pronoun in the sentence? They talked about us was an out of insult. ठीक है, अब देखिए, अब वो किसकी बात कर रहे हैं? सब्जेक्टिव की। सब्जेक्टिव pronoun वो होते हैं जो सब्जेक्ट की प्लेस पे आते हैं। अब यहाँ पे सब्जेक्ट प्लेस पे सब्जेक्ट कौन होता है? जिस जो बात कर रहा हो, ठीक है। सब्जेक्टिव प्लेस पे आप फर्स्ट पर्सन हो सकता है, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन, और आपको पता है इसमें थर्ड पर्सन यही है, एक जो सब्जेक्टिव प्लेस का आता है वो दैट इज दे। तो दे यहाँ पे आपका इसका करेक्ट आंसर होगा थर्ड का, that is the subjective pronoun. अब तो गाइज ये जो हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है fourth, which is the subjective pronoun, इसमें भी हमने सब्जेक्टिव pronoun की बात करनी है, ठीक है। Why did you act like this, this matter has been perplexing me. देखिए सब्जेक्टिव pronoun की आप यहाँ पे बात करेंगे। अब यहाँ पे आपका सब्जेक्टिव pronoun कौन सा है, ठीक है। अब वो सब्जेक्टिव भी बात कर रहा है। Why did you act like this, तुम इस तरह से बिहेव क्यों कर रहे हो, इस तरह से क्यों करते हैं, उसने इस तरह से एक्ट क्यों किया था, ठीक है। तो why did you act like this, तुमने इस तरह से बिहेव क्यों किया था, तो वो आपका उनसे बात कर रहा है, तो you are the subjective place at that time ना, तो you is the right answer of this sentence, ठीक है। यू आपका क्या होगा, अ, यहाँ पे, सॉरी, यहाँ पे आपका वाई जो है that is your right answer. जो आपका सब्जेक्ट इंटेरोगेटिव पे अगर आपका आएगा वाई तो ऐसे आपका यू रहेगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया फोर्थ का। The next is your fifth one, which is your, which is the interrogative pronoun in the sentence. कौन सा इंटेरोगेटिव pronoun है? Whom can I talk if not her, तो मैं किससे बात कर सकता हूं अगर उससे नहीं तो, ठीक है। इफ नॉट हर, अगर उससे नहीं तो किससे बात कर सकता हूँ। तो whom is your interrogative pronoun in this sentence, तो whom is the right answer of the sentence, fifth one. Then next is your which is the demonstrative pronoun. अब डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun तो आपको पहले ही पता है, वो चार तरीके के होते हैं, दिस, दैट, दोज और दीज, ठीक है। That's is that's relation, that's our relationship are she cried, ठीक है। वो जोर से चिल्लाती है कि ये हमारा रिलेशनशिप है, वो हमारा रिलेशनशिप है, तो दैट जो है that is your demonstrative pronoun. तो fourth one is your right answer.
Which is indefinite pronoun. Indefinite pronoun होता है जब हम श्योर नहीं होते कि हम कितने लोगों की किसकी बात कर रहे हैं। तो वो कह रहा है I saw someone running in the street, मैंने किसी को देखा था वहां पे भागते हुए, स्ट्रीट में भाग रहा था, ठीक है, किसी को मैंने भाग रहा, भाग, भागते हुए देखा था। अब आपका इनडेफिनेट कौन है यहाँ पे? आई तो आपका प्रोनाउन, आई क्या है आपका प्रोनाउन है, लेकिन I is not your, I is your personal pronoun, लेकिन हम किसकी बात करें? Indefinite, that is your someone, तो C is your right answer. Which is the demonstrative pronoun in this, in the sentence? Can you hand over those files? क्या तुम वो वाली फाइल्स को हैंड ओवर कर सकते हो? अब देखिए डिमॉन्स्ट्रेटिव मतलब जिस चीज को डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा है, तो किसके बारे में बात कर रहा है? उन फाइल्स के बारे में। तो दोज जो है that is your right answer. If you know ना कि which words came under the, comes under the demonstrative pronoun, then you will able to identify what is the right answer of this sentence, ठीक है। क्योंकि अगर आपको नहीं पता डिमॉन्स्ट्रेटिव के अंदर कौन से वर्ड्स आते हैं तो then you are will not able to identify the right answer. तो इसलिए आपको जरूरी है कि कौन से प्रोनाउन के अंदर कौन कौन से वर्ड्स आते हैं। तो next is your relative pronoun, आपको आइडेंटिफाई करना है। Is this a book which your father bought last year? वो कह रहा है क्या ये वो बुक है जो तुमने लास्ट ईयर तुम्हारे फादर, फादर ने खरीदी थी। इज दिस अ बुक, क्या ये वो बुक है which your father bought last year. तो रिलेटिव क्या बता रहा है? विच, वो वाली बुक, विच, तो which is your relative pronoun, ठीक है। ये आपका नाइन्थ आंसर होगा ए। नेक्स्ट अब आपने ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ढूंढना है। अब देखिए they could not score as many as runs as us, वो उतना स्कोर नहीं कर सके जितने कि हमारे रन थे। अब देखिए they is your, they is also the pronoun but it is at the place of subject, it is subjective place, but हमें ऑब्जेक्टिव प्लेस के लिए बोला है, तो ऑब्जेक्टिव प्लेस पे हमारा जो राइट आंसर होगा वो अस होगा, ठीक है, us is the right answer. Next, which is the relative pronoun in the sentence? An old woman who was a teacher had great collection of books. वो कह रहा ये जो ओल्ड वुमेन है जिसके पास क्या थी, who was a teacher, वो एक टीचर थी जिसके पास बहुत सारी ग्रेट कलेक्शन ऑफ बुक्स थी, ठीक है। अब देखिए वो कौन सी टीचर थी, हु वाज, नहीं वो ओल्ड वुमेन क्या थी, जो कि एक टीचर थी। हु, तो हु आपका रिलेशन बता रहा है इस टीचर के बारे में, ओल्ड, ओल्ड, uh, वुमेन के बारे में, ये सेम ही है, तो वो बता रहा है ओल्ड वुमेन जो कि एक टीचर थी। तो जो, जो मीनिंग है मतलब हु जो है that is your relative pronoun, तो who D आ part is the right answer.
The next which is the emphatic pronoun. Sorry, this is the typing mistake. यहाँ पे emphatic pronoun आएगा जो आपका रिफ्लेक्सिव pronoun की तरह ही होता है। She herself admitted her mistake. उसने खुद ही अपनी मिस्टेक जो है वो क्या कर ली, एडमिट कर ली। तो यहाँ पे she herself जो होगा that is your emphatic pronoun. अब देखिए एम्पैथेटिक pronoun और reflexive pronoun they are similar, वो सिमिलर ही रहते हैं, वर्ड्स सिमिलर रहते हैं, बस एक छोटा सा डिफरेंस रहता है कि एम्पैथेटिक में हम उस चीज पे ही फोकस डालते हैं। ये जो आपका हर सेल्फ वगैरह होता है ना, हर सेल्फ, हिमसेल्फ, इटसेल्फ, ये आपका सब्जेक्ट के साथ ही फ्रंट में आ जाता है और ये ऐसे आता है कि आप इसी चीज पे फोकस डाल रहे हो। लेकिन जब भी हम रिफ्लेक्सिव pronoun की बात करते हैं तो आप ऐसे बोल सकते हो she admitted her mistake herself, ठीक है, उसने खुद अपनी मिस्टेक एडमिट कर ली। लेकिन वो क्या कह रहा है, she her self admitted, कि उसने खुद ही एडमिट कर लिया कि वो उसकी मिस्टेक है। तो ये इसलिए हर सेल्फ यहाँ पे फोकस हो तो वहाँ पे एम्पैथेटिक pronoun आता है। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव pronoun, ऑब्जेक्टिव का मैंने आपको पहले ही बताया, ऑब्जेक्टिव की जगह पे क्या आएगा, my uncle asked us for dinner, मेरे अंकल ने हमसे क्या पूछा था, डिनर के लिए। तो अस जो है that is at the objective place, तो अस जो है ये ऑब्जेक्टिव रहेगा आपका। Which is the reflexive pronoun in the sentence, कौन सा रिफ्लेक्सिव pronoun है, no worry I will handle myself. अब देखिए मैंने आपको आई माई सेल्फ विल हैंडल वो होगा, I will myself handle, I myself will handle, तो तब आपका एम्फेथेटिक होगा। लेकिन अब वो बोल रहा है I will handle myself, मैं खुद ही हैंडल करूँगी, तो वो सब क्या होगा, ये माई सेल्फ एंड में जो लगा that is your reflexive pronoun. देखिए वर्ड्स आपके सेम ही रहेंगे, myself, herself, himself, लेकिन सिर्फ आपका फोकस का डिफरेंस रहेगा एम्पैथेटिक और रिफ्लेक्सिव pronoun में। Then next is your which is the interrogative pronoun in the sentence, what is your teacher telling that is important. वो कह रहा है कि आपका टीचर जो है, what is your teacher telling, आपका टीचर क्या बताया, बता रहे थे, मतलब व्हाट इज, उन्होंने तो आपको क्या बता रहे हैं वो, दैट इज इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट है कि तुम्हारे टीचर तुम्हें क्या बता रहे हैं। इंटेरोगेटिव pronoun है तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, what, what is your interrogative pronoun, ठीक है, तो ये आपका व्हाट जो इसका होगा वो राइट आंसर होगा। The next is your which is the reciprocal pronoun. आप देखिए रेसिप्रोकल होता है एक दूसरे का उल्टा, each other, one another, these are your reciprocal pronoun, ये दो ही होते हैं, ईच अदर, वन अनदर, तो ये दो वर्ड्स आपने याद रखने हैं। They are always helpful with each other, वो हमेशा ही एक दूसरे के साथ क्या है, हेल्पफुल है एक दूसरे के लिए। तो each other is your correct answer of this, uh, sentence. The next is your what is the intensive pronoun in the sentence. अब आपने इंटेंसिव pronoun बताना है इसमें कौन सा है, ठीक है। यहाँ पे she proved herself, herself the best amongst all of them, that is herself, ये आपको क्या आएगा, herself ही आएगा, just like the reflexive pronoun. इसका आंसर होगा डी पार्ट। The next.
Which is the subjective pronoun. अब देखिए सब्जेक्टिव pronoun, ये तो pronoun काफी इजी है क्योंकि सब्जेक्टिव pronoun जो सब्जेक्ट की प्लेस पे आएगा और तो आपको किसी को देखना ही नहीं है जो सब्जेक्टिव प्लेस पे फ्रंट में क्या आ रहा है, we. We should be honest in every aspect of life. हमें हर एस्पेक्ट लाइफ की हर एस्पेक्ट में हमें ऑनेस्ट रहना चाहिए। तो यहाँ पे सब्जेक्टिव पे क्या आएगा आपका वी। तो वी जो है that is your A part is your right answer of this sentence. ठीक है। अब इनडेफिनेट, इनडेफिनेट pronoun मैंने आपको पहले भी बताया, जब हम श्योर नहीं होते, जब हम डेफिनेट नहीं होते, हम किसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो no one knows who is she, कोई भी नहीं जानता है कि वो कौन है, ठीक है। तो अब देखिए इनडेफिनेट क्या है, अब हु तो अगर आएगा तो ये relative pronoun आ जाएगा, शी आपका सब्जेक्टिव प्लेस पे रहता है, थर्ड पर पर्सनल pronoun रहता है। उसके बाद आपका no one, no one is your indefinite pronoun, ठीक है। तो नो वन इसका राइट आंसर होगा, ये C answer. 20 is here, which is the interrogative pronoun in the sentence, whom are you talking on phone? किससे तुम बात कर रहे हो फोन पे। अब इंटेरोगेटिव पे है तो इंटेरोगेटिव पे जो फ्रंट में आ गया, तुम किससे बात कर रहे हो। अगर मैं बोलूं I am talking to my friend, तो my friend जो होगा वो उस, उसका आंसर होगा, तो इसलिए हुम की स्पेस पे my friend आ जाएगा। तो यहाँ पे इसलिए हुम जो है that is your interrogative pronoun. तो ये आपके 20 सेंटेंसेस थे गाइस जो हमारे किसके रिलेटेड थे, pronoun के रिलेटेड थे। I hope कि आपको सब अच्छी तरह से समझ आया होगा कि किस तरीके से pronoun को फिल करना है। तो guys pronouns are very simple, बहुत सिंपल है, आपको सिर्फ वर्ड्स याद रखने हैं। इंटेरोगेटिव में देख लीजिए वो इंटेरोगेशन के रिलेटेड है, बाकी रिफ्लेक्सिव में आपको पहले ही बता दिया कि वो हर सेल्फ वगैरह my self इस तरह से वर्ड्स आते हैं। आप अगर वर्ड्स भी याद रख लेते हैं ना तो then you will be able to solve these sentences. आप इन सेंटेंसेस को आराम से सॉल्व कर सकते हैं। I hope guys you will understand what is pronoun और क्या क्या इसकी एक्सरसाइज किस तरह से हमने डिस्कस की है सब आप समझेंगे। तो thank you guys for watching my video. तो गाइज ये जो आपकी नेक्स्ट slide है ये आपका practice वर्क रहेगा pronoun का, जो आपके लिए होमवर्क है। तो इसको आप फिल करिए, अच्छे से ध्यान से पढ़िए और then fill कीजिए कि इसमें क्या आएगा, कौन कौन सा pronoun हमें फिल करना है, जो प्रॉपर अप्रोप्रिएट pronoun होगा वही आप फिल कीजिएगा। I hope कि आप अच्छे से इसको फिल करेंगे, ठीक है। तो गाइस अब नेक्स्ट चलते हैं, जो हमने कल कंजंक्शन की मैंने आपको सेंटेंसेस की एक एक्सरसाइज दी थी सॉल्व करने के लिए। I hope कि आपने अच्छे से सॉल्व की होगी। आज हम इसको डिस्कस करेंगे, इसमें कौन कौन से आंसर जो हैं, कौन कौन सी कंजंक्शन जो है वो फिल होगी, ठीक है। The first sentence is I like English dash I like French very much. वो कहता है I like english, मैं english को पसंद करता हूँ, dash I like French very much. तो I like English and I like French very much. तो देखिए आपको दो बार I like लिखने की भी जरूरत नहीं है, आप ऐसे भी लिख सकते हैं I like English and French very much, ठीक है। जहाँ आप, आप इसे I like both English and French very much, इस तरह से भी आप इसको यूज कर सकते हैं कंजंक्शन को। Second, my brother likes, sorry यहाँ पे ब्रदर है ना कि बॉदर है, तो यहाँ पे आएगा my brother likes maths dash he does not like history. वो कंट्रास्ट में हम किसको यूज करते हैं, बट को। वो कह रहा है मेरा ब्रदर जो है वो मैथ्स तो लाइक पसंद करता है, लेकिन he does not like history, लेकिन वो हिस्ट्री को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। Third, the children forget their homework, children अपना होमवर्क भूल गए थे, so the teacher was angry with them, इसलिए, इसलिए टीचर ये रीजन के लिए आता है, इसलिए जो टीचर है वो उससे दुखी हो रहे हैं। Can you read dash write English words, क्या तुम रीड कर सकते हो एंड राइट कर सकते हो english वर्ड, तो आपने एंड कंजंक्शन को लगाना है, ठीक है। Fifth is here, are the questions right dash wrong. ये क्वेश्चंस क्या है, आर द क्वेश्चन, क्वेश्चन सही है या गलत है, ठीक है। वो पूछ रहा है कि क्या ये क्वेश्चन सही है या गलत है, तो यहाँ पे और आएगा, हम इसको यूज करेंगे और। Six is it's great dash it's fun, वो कह रहा है ये क्या है, ग्रेट है एंड इट्स फन, और बहुत इंजॉय वाला फनी वाला भी है। Seventh one is would you like tea. अब देखिए आप किसी से पूछ रहे हैं कि would you like to, would you like tea और हॉट चॉकलेट, आप क्या लेना पसंद करोगे, टी लेना पसंद करोगे या हॉट चॉकलेट लेना पसंद करोगे फॉर योर ब्रेकफास्ट, अपने फ्री ब्रेकफास्ट के लिए, तो और का यूज करेंगे कंजंक्शन का। एट्थ वन, और का, और car, car is old dash it drives beautifully. वो कह रहा है हमारी कार जो है वो ओल्ड है, पुरानी है, लेकिन, लेकिन कंट्रास्ट में आ गया ना, है तो पुरानी है लेकिन हम क्या समझते हैं जो पुरानी चीजें हैं वो अच्छे से नहीं चलती या अच्छे से नहीं काम करती हैं प्रॉपरली, लेकिन यहाँ पे कंट्रास्ट बताया जा रहा है कि वो पुरानी होने के बावजूद भी इट ड्राइव्स ब्यूटीफुली, वो अच्छे से ड्राइव कर मतलब की जाती है। Ninth, it was very warm, बहुत क्या था, बहुत गर्मी थी, so we all went swimming, इसलिए हम सब कहाँ चले गए, स्विमिंग के लिए चले गए थे क्योंकि इट वाज वेरी वार्म, बहुत बाहर बहुत हॉट था। Do we have French dash music after the break, क्या ब्रेक के बाद हम फ्रेंच या do, do we have French और म्यूजिक।
सॉरी, इस सेंटेंस में कुछ मिस्टेक है। Do we have French और म्यूजिक आफ्टर द ब्रेक, यहाँ पे कुछ मिस्टेक रहेगी, लेकिन यहाँ पे और आ रहा है, यहाँ पे कोई वर्ड मिसिंग है। तो जब मैं इसके प्रॉपर एक, अ, वो अपलोड करूँगी तो मैं आपको बता दूँगी किस तरीके से इसमें, अ, यहाँ पे किस तरह का कौन सा वर्ड आएगा। ओके, तो इसमें और रहेगा। Okay friends, thanks for watching my video. If you like my video, then please like, share and subscribe my channel.